नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है, मंडप में दहेज की मांग करने वाले सरकारी दूल्हे को मिला करारा जवाब। श्रेयांशी लाल जोड़े में सजी धजी आईने के सामने बैठी खुद को निहार रही थी। बहुत खूबसूरत लग रही थी। वह थोड़ी देर पहले ही तो पार्लर से आई थी। वैसे तो पार्लर वाली ने उसके श्रृंगार में कोई कमी नहीं रखी थी, पर फिर भी उसका चेहरा फीका लग रहा था, क्योंकि उसके चेहरे पर मुस्कान नहीं थी। दुल्हन के चेहरे पर जो लालिमा होती है वो नदारत थी, जिससे ये साबित हो रहा था कि वो इस शादी से खुश नहीं है। वो बिना किसी भाव के दर्पण में अपना चेहरा देख रही थी। दिल का बहुत गहरा रिश्ता जुड़ गया था उससे। उसके साथ आने वाले ज़िंदगी के नौ जाने कितने ख्वाब बुने थे, पर अब हकीकत कुछ और ही थी जो उसने अपने ख्वाब में भी नहीं सोची थी। तभी कमरे के बाहर दो औरतों की आवाज़ आई जो आपस में बातें कर रही थी। पहली औरत बोली, अरे बहन, ये लड़की तो मुंह में चांदी की चम्मच लेके पैदा हुई है। एक तो इतने बड़े डॉक्टर की बेटी है और देखो इसका दूल्हा आईएएस अधिकारी है। बड़े ही भागों वाली है ये छोरी। दूसरी औरत बोली, बीस लाख रुपए रख रखे हैं डॉक्टर साहब, सारा दहेज भी दे रहे हैं। इतने में तो एक आईपीएस भी दुम हिलाने लग जाए और इतना दे रहे हैं, इससे तो लगता है कि लड़की में कोई कमी है। पहली औरत बोली, अरे पागल हो क्या बहन, लड़की इतनी अच्छी वकील है और पूरे परिवार में श्रेयांशी से सुंदर गुड़ी लड़की कोई नहीं है। हाँ तो तुम्हें पता नहीं है क्या, इसकी पहले भी तो सगाई हो गई थी, पर सगाई के दो महीने बाद ही रिश्ता टूट गया। लड़की में ही कोई खोट होगी तभी तो रिश्ता टूटा। बड़े भले लोग थे वो, ज़मींदार थे गांव के, और लड़का तो दिल्ली में रहता था, वहीं से पढ़ता था। बहुत ही सुंदर और नेक लड़का था वो। क्या नाम था उसको, याद ही नहीं आ रहा है। रिहान, रिहान नाम था लड़के का। सब पता है मुझे, रिश्ता उन्होंने नहीं बल्कि डॉक्टर साहब ने तोड़ा था। अरे हुआ क्या था कि ज़मींदार साहब के छोटे भाई ने धोखे से सारी प्रॉपर्टी हड़प ली और ज़मींदार साहब अर्श से फर्श पर आ गए। और बस फिर क्या था, डॉक्टर साहब को लगा इस परिवार में अब उनकी बेटी का भविष्य सुरक्षित नहीं है, और वैसे भी उन्हें तो लड़का सरकारी नौकरी वाला ही चाहिए था। पूरे एक साल से लड़के देख रहे हैं, तब जाकर सरकारी अधिकारी मिला है। अरे बहन हमें क्या, चलो हम तो खाना खाने चलते हैं।
हाँ
और क्या, वैसे भी बहुत अच्छा इंतज़ाम है खाने का। वो दोनों तो चली जाती हैं, लेकिन श्रेयांशी को उलझन में डाल जाती हैं। वो ही जानती थी कि कैसे उसके खुद को इस शादी के लिए तैयार किया था। दो महीने में ही बहुत लगाव हो गया था उसे रिहान से। लगाव क्या, अगर प्यार भी कहें तो गलत नहीं होगा। जब उसे पता चला था रिहान के चाचा के धोखे के बारे में तो उसे बहुत बुरा लगा था। तब वो रिहान से बात भी नहीं कर पाई।
उससे पहले ही उसके पापा ने ये रिश्ता तोड़ने का फैसला किया, जिसे सुनकर ही उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। उसने बहुत समझाया पापा को, बहुत मिन्नतें की, हाथ जोड़े, लेकिन उसके पापा टस से मस नहीं हुए। उसे सख्त हिदायत भी दी गई कि वो रिहान से ना तो फ़ोन पर बात करे और ना ही किसी तरह का कोई संपर्क रखे। अगर उसने ऐसा किया तो उसे अपने पापा का मरा मुँह देखना होगा। बहुत मुश्किल था उसके लिए, जिसके साथ अपनी आने वाली ज़िंदगी की सपने देखे थे, उसे छोड़कर किसी और के साथ घर बसाना। पर दिल के रिश्ते पर खून का रिश्ता भारी पड़ ही गया, पर उसे दहेज वाली बात नहीं पता थी। इतनी बड़ी बात आप हमसे कैसे छिपा सकते हैं पापा, जबकि आप जानते हो कि हमें दहेज लेने और देने वाले बिल्कुल भी नहीं पसंद। वह तिलमिला उठती है और उसके पापा से बात करने उनके कमरे की तरफ जाती है। वह दरवाज़ा खोलने वाली ही होती है कि उसके कानों में अंदर चल रही बात सुनाई पड़ती है। ये क्या कह रहे हैं आप? अब इस वक्त हम इंतज़ाम कैसे कर पाएंगे? देखिए, आप समझने की कोशिश कीजिए। श्रेयांशी ने हल्के से दरवाज़ा खोल कर देखा तो उसके पापा फ़ोन पर किसी से बात कर रहे थे और उसकी माँ सोफे पर बैठे हुए उनकी ओर देख रही थी। देखिए समधी जी, हम तो पहले से ही बीस लाख रख रखे हैं और अब आप एकदम से कैसे, इतनी जल्दी कैसे हो पाएगा? देखिए, आप समझने की कोशिश कीजिए, मेरी एक ही बेटी और है, आप लास्ट टाइम में ऐसा नहीं कर सकते हैं। हेलो हेलो, फ़ोन काट दिया। श्रेयांशी की माँ रुचिका बोली, क्या हुआ जी, क्या कह रहे हैं समधी जी? बीस लाख रुपए, दस तोला सोना और सभी मेहमानों के लिए अच्छे उपहार होने के बावजूद उन्हें अब गाड़ी भी चाहिए। अब क्या करेंगे हम? पहले श्रेया की शादी में इतना खर्चा हो गया है, अरे हम एक बेटी पर ही इतना खर्चा कैसे कर पाएंगे? रोशनी की भी शादी तो करनी है, आयुष की पढ़ाई भी है, कैसे मैनेज होगा सब? पापा ये सब क्या है? आप दहेज के बीस लाख, इतनी बड़ी बात आपने मुझसे छुपाई क्यों? श्रेयांशी को वहाँ देखकर दोनों ही पति पत्नी चौंक गए और उसके पापा भड़कते हुए बोले, आपको कितनी बार समझाना पड़ेगा श्रेया, ऐसे छुप छुप कर बड़ों की बातें नहीं सुनते और ना ही उनसे सवाल करते हैं। इतनी बड़ी बात हो गई और आप कहते हैं कि हम सवाल भी ना करें। आप जानते हैं ना कि हमें दहेज शब्द से ही कितनी नफरत है। हमने कितनी ही लड़कियों को इंसाफ दिलाया है, कितने ही दहेज के लालचियों को सज़ा दिलवाई है, और आज जब बात हमारी है तो हम चुप रहें? नहीं, ये हमसे नहीं होगा। आप इस घर की बड़ी बेटी हैं श्रेया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप हमसे ज़बान लड़ाएं। आज आपकी शादी है और आप उसी पर ध्यान दें, बाकी की बातों बड़ों पर छोड़ दें। लेकिन पापा, श्रेयांशी और कोई बात नहीं, अपने कमरे में जाइए अभी, उन्होंने तेज़ आवाज़ में कहा। एक बात याद रखिएगा पापा, हम आपकी बेटी हैं, गलत सहना हमारे खून में ही नहीं है और हम उन लड़कियों में से नहीं हैं जो अपने ही पेरेंट्स को बर्बाद करके अपना घर बसा लें। हम वो हैं जिन्हें अपने पेरेंट्स की शान में एक छोटी सी गुस्ताखी भी बर्दाश्त नहीं।
अगर ऐसा वैसा कुछ भी हुआ ना पापा तो हम मंडप में से उठने में देर नहीं करेंगे। बहुत बदतमीज़ हो गई हैं आप, अभी के अभी अपने कमरे में जाइए। श्रेयांशी को इस वक्त वहाँ से जाना ही सही लगा। वो गुस्से में अपने कमरे में आ गई। ये सही नहीं हुआ रुचिका, श्रेयांशी अब चुप नहीं बैठेगी, इसलिए हमने उन्हें कुछ पता नहीं चलने दिया था। अब क्या करेंगे हम? जब आपको पता था तो आपने ऐसी जगह उसका रिश्ता क्यों किया जहाँ इतना दहेज मांग रहे थे? ज़रूरी थोड़े ही था कि लड़का सरकारी नौकरी वाला ही हो, हम कोई और ही देख लेते। हमारी श्रेया बेस्ट ही नहीं परफेक्ट है, और वो एक परफेक्ट जीवन साथी ही रिजर्व करती है, ऐसा वैसा कोई नहीं। हम बात करेंगे जमाईसा और समधी जी से, वो ज़रूर समझेंगे। श्रेयांशी अपने कमरे में आकर अपने बेड पर बैठ गई, फिर एकदम से खड़ी हुई और इधर उधर टहलने लगी। हम ऐसे चुपचाप नहीं बैठ सकते हैं, हमें कुछ करना ही होगा। कोई ले या नहीं ले, पर हम अपने लिए स्टैंड ज़रूर लेंगे। पर क्या करें, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। हम अमन जी से बात करते हैं, हाँ ये सही रहेगा, वो ज़रूर समझेंगे। और क्यों नहीं, वो खुद एक आर ए एस ऑफिसर हैं। I am sure उन्हें इन सब के बारे में कुछ पता नहीं होगा। वो अमन को फ़ोन लगाती है पर वो फ़ोन नहीं उठाता है। वो बार बार ट्राई करती है लेकिन वो फ़ोन नहीं उठाता है। उसके लिए ये कोई नई बात नहीं थी। अमन से उसकी बस नाम मात्र ही बात होती है। जब वो अमन से पहली बार मिली थी तब भी उन दोनों की कोई खास बातचीत नहीं हुई थी। श्रेयांशी के बारे में जानने में उसने ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई। बस उसने अपनी तारीफ़ों के ही पुल बांधे कि कैसे उसने अपनी मेहनत करके अपनी पहचान बनाई है। लेकिन श्रेयांशी क्या सोचती है और क्या नहीं, ये जानने की उसने कोशिश ही नहीं की। और श्रेयांशी के दिमाग में तो बस रिहान ही था। उसने भी जैसे उससे मिलकर बस औपचारिकता ही निभाई हो। उसे आज भी याद थी रिहान और उसकी पहली मुलाकात, जब वह उससे मिलने के लिए एक रेस्तरां में गई थी अपनी छोटी बहन के साथ। रोशनी हद है, लड़की हम हैं और आने में टाइम इसे लग रहा है। पता नहीं कौन सा नमूना पसंद किया है पापा ने हमारे लिए, श्रेयांशी ने परेशान होते हुए कहा। अरे श्रेयादी, मतलब लेट होने का लाइसेंस हम लड़कियों को ही थोड़े ना मिला है। कोई नमूना नहीं है, बल्कि वो यूनिक पीस है। मतलब लोग अपनी फैमिली के साथ लड़की देखने आते हैं, पर इन महाशय ने आपको अकेले मिलने बुलाया है। इंटरेस्टिंग ना, बहुत मॉडर्न सोच वाला इंसान है। तभी दो नज़रें उन दोनों पर उठ जाती हैं। रोशनी, तू ना कुत्ते पाल ले, बिल्ली पाल ले, पर गलत फहमी मत पाल। लोग इक्कीसवीं सदी में आज के ज़माने की सोच रख भी लें, लेकिन शादी के बारे में सबकी सोच नाइनटीन सेंचुरी की ही होती है। लड़के को लड़की पसंद होनी चाहिए, बाकी लड़की क्या सोचती है उससे क्या। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, लड़की को घर का काम आता है या नहीं।
मतलब हद है यार, पत्नी चाहिए या काम वाली? और इस बात से किसी को कोई मतलब ही नहीं कि लड़की के करियर का आगे क्या फ्यूचर है। ओ झांसी की रानी, शांत हो जाइए। कहाँ की बात कहाँ ले गई आप? आपके अंदर जो वकील की आत्मा है ना, वो किसी वायरस की तरह फैल गई है आप में। तभी उसकी नज़र पीछे खड़े लड़के पर गई और वो चुप हो गई। श्रेया दी, मेरी फ्रेंड देखो वहाँ पर बैठी है, आप लोग बातें करो, मैं अभी उससे मिलकर आती हूँ। ऐसा कहकर वो फुर्ती से भाग गई। इसे क्या हुआ? इसकी फ्रेंड कहाँ दिख गई इसे? और आप लोग बातें करो, यहाँ और है ही कौन, पागल कहीं की। तभी पीछे खड़ा शख्स उसके सामने वाली चेयर पे बैठ गया। हेलो मिस श्रेया। श्रेयांशी की नज़र उस पर पड़ी तो वो एकदम से चौंक गई और अपने मन में कहीं इन्होंने सब सुन तो नहीं लिया। अरे सुन भी लिया तो क्या मैंने कौन सा कुछ गलत बोला। हेलो श्रेयांशी। ओ हाँ श्रेयांशी, मैं रेहान जी, आपकी फ़ोटो देखी है मैंने। I know, आपको जो पूछना है आप पूछ सकती हैं। क्यों, आपको हमसे कुछ नहीं पूछना? Because I like you, और मेरी तरफ से हाँ है, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। श्रेयांशी की आंखें हैरानी से फैल गई। व्हाट, क्या बोल रहे हैं आप? हमें जानती ही कितना है और इतनी जल्दी आपने शादी का फैसला भी कर लिया। स्ट्रेंज, I can't believe. मैं आपको दो महीने पहले से जानता हूँ। आपकी दोस्त सिबिया की शादी याद है आपको? वहाँ दहेज को लेकर बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी और आपने दूल्हे को बहुत अच्छे लेक्चर दिए थे और उसने अपने घर वालों के खिलाफ जाकर बिना दहेज के शादी की, जबकि वो मेरा दोस्त था। बहुत समझाया मैंने उसे, लेकिन फिर भी वो नहीं समझ रहा था। You know what Shreyanshi, चुप रहकर तमाशा देखना बहुत आसान होता है और आवाज़ उठाना मुश्किल। और मुझे वो लोग बहुत पसंद है जो गलत को गलत कहने की हिम्मत रखते हैं। इसलिए जब माँ ने मुझे आपकी फ़ोटो दिखाई तो मेरे पास मना करने की कोई वजह थी ही नहीं। और अगर हम इस शादी के लिए ना कर दे तो? हाँ बिल्कुल आप कर सकती हैं। I know हमारे पेरेंट्स ने ऑलरेडी सब कुछ फाइनल कर रखा है, हमारा मिलना बस एक फॉर्मेलिटी है। पर आप टेंशन मत लीजिए, I promise आपकी मर्ज़ी के बिना ये शादी नहीं होगी। श्रेयांशी के चेहरे पर मुस्कान आ गई। लेकिन हम ना क्यों करेंगे, वो तो आप मुझसे बेहतर जानती हैं। देखिए रिहान जी, हमने बहुत मेहनत की है हमारे सपनों को पूरा करने के लिए। हमारे घर में कोई भी लड़की पढ़ाई के बाद जॉब नहीं करती है, पर हमने बहुत मुश्किल से पापा को मनाया है और हम बस यही चाहते हैं कि हम अपना काम शादी के बाद भी कंटिन्यू रखें। मतलब आपकी भी हाँ है? जी वो हम हमारा मतलब। रिहान हंसते हुए, रिलैक्स, आपका जो मन हो आप कर सकती हैं और मैं जानता हूँ आप बहुत अच्छी वकील बनेंगी। श्रेयांशी के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। वैसे श्रेयांशी जी, वैसे मैं इक्कीसवीं सदी में ही जी रहा हूँ, किसी और को फ़र्क पड़े या ना पड़े, लेकिन मुझे इस बात से बहुत फ़र्क पड़ेगा कि आपको मैं पसंद हूँ या नहीं। और हाँ, मेरे घर वालों को बहू चाहिए और मुझे एक साथी, कोई नौकरानी नहीं। श्रेयांशी समझ गई थी कि उसने रोशनी और उसकी बातें सुन ली है।
जी वो हमारा ऐसा कोई मतलब नहीं था, वो हम तो बस जस्ट चिल यार, शादी से पहले सभी लड़कियों के माइंड में ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं। मेरी भी एक बड़ी बहन है और उनकी शादी के टाइम पर वो आपकी जगह होती थी और मैं रोशनी की जगह। So just relax. Thanks Rihan ji हमें समझने के लिए। ओ प्लीज़ यार, रिहान जी सुनने में ही बड़ा अजीब है। कॉल मी रिहान, ओके? लेकिन आप भी तो हमें श्रेयांशी जी बोल रहे हैं। मैंने तो आपको श्रेया ही बोला था, आपने ही रिपीट किया श्रेयांशी। वो क्या है ना, श्रेया नाम से हमें सिर्फ हमारे घर वाले ही बुलाते हैं, इसलिए हमने। तो अब मैं आपको क्या बोलूं, अगर आपको दिक्कत हो तो कोई बात नहीं, मैं श्रेयांशी ही। अरे नहीं, आप हमें हमें क्या जी वो, ओके श्रेयांशी जी, नहीं आप श्रेया बोल सकते हैं। श्रेया तो आपके घर वालों के लिए है ना आप, मैं तो आपको कुछ स्पेशल नाम से बुलाऊंगा, जैसी आपकी इच्छा। बट सबसे पहले आप मुझसे दोस्ती करेंगे? रिहान ने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा। श्रेयांशी ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। फ्रेंड्स। फ़ोन कॉल की रिंग से श्रेयांशी की तंद्रा टूटी और वो वर्तमान में वापस आ गई। उसने देखा फ़ोन अमन का था, वो उठा पाती उससे पहले ही फ़ोन कट गया।
उसने फिर फ़ोन लगाया।
हेलो श्रेयांशी, एक बार में फ़ोन क्यों नहीं उठाती हो? वो हम, क्या हुआ, कुछ काम है, सब ठीक है ना? जी वो अमन जी, हमें आपसे बात करनी है। हाँ तो शादी के बाद कर लेना, इतना क्या ज़रूरी है कि बार बार कॉल किए जा रही हो, बस अभी बारात निकलने ही वाली है। अमन जी हमारी बात बहुत ज़रूरी है, हमें अभी ही बात करनी है आपसे, प्लीज़, बहुत ज़रूरी बात है। ओके तो मैं वहाँ पहुँचते ही तुमसे ही बात करूँगा सबसे पहले। ठीक है। श्रेयांशी फ़ोन रख देती है। उसके मन में उम्मीद की एक किरण जागती है। श्रेयांशी अपने कमरे में इधर उधर चक्कर काट रही थी क्योंकि अब उसे अमन से ही उम्मीद थी। बारात आ चुकी है और पता नहीं कब बरमाला के लिए लेने आ जाएं। अमन जी कहाँ हैं आप? वो फिर अमन को कॉल करती है, लेकिन तभी दरवाज़ा खुलता है और अमन अंदर आता है। ऐसा भी क्या हो गया है श्रेयांशी कि तुम शादी तक का भी वेट नहीं कर सकी? तुम्हें पता भी है कितनी मुश्किल से यहाँ तक आ पाया हूँ मैं। हम समझते हैं अमन जी, लेकिन हमारा आपसे बात करना बहुत ज़रूरी है। हाँ तो जो भी है जल्दी बोलो, वरना कोई आ जाएगा, टाइम नहीं है मेरे पास। श्रेयांशी उसे सब कुछ बता देती है तो उस पर अमन उससे कहता है, तो इसमें इतना घबराने वाली क्या बात है, ये सब तो अपनी फैमिली और सोसाइटी में नॉर्मल है यार, तो ऐसे बात को इतनी बड़ी क्यों बना रही हो? और मैं पापा और दादाजी को जानता हूँ, वो नहीं मानेंगे, उनसे कहने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। मतलब आपको सब पता है और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं है दहेज से, श्रेयांशी ने हैरानी से कहा। मुझे क्या प्रॉब्लम होगी यार, यह सब तो बड़ों का मैटर है और अपनी कास्ट में तो यह सब नॉर्मल है, और वैसे भी तुम्हारे पापा आर्थिक रूप से सक्षम है तो कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं है। श्रेयांशी हक्की बक्की होकर उसे देख रही थी। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि अमन ऐसी सोच भी रख सकता है। अमन जी आप ऐसी सोच रखते हैं? I can't believe आपने अपने सोशल अकाउंट पर दहेज के खिलाफ इतनी सारी पोस्ट डाल रखी है और आप।
ओ प्लीज़ श्रेयांशी, बात को इतना भी मत बढ़ाओ। तुम तो ऐसे दिखा रही हो जैसे तो मेरे घर वाले ज़बरदस्ती तुम्हारे घर वालों से मांग रहे हैं। तुम्हारे पापा खुद अपनी मर्ज़ी से दे रहे हैं। जब हमारी शादी की बात हो रही थी तभी यह सब फिक्स हो चुका था। तुम्हारे पापा की गलती है कि उन्होंने तुम्हें अंधेरे में रखा। और तुमने क्या मेरा सोशल अकाउंट देखकर मुझसे शादी के लिए हाँ कही थी? वो उस पर भी फरते हुए बोला। श्रेयांशी के होश उड़ गए उसकी बात सुनकर, और उसका ऐसा रवैया होगा ये तो उसने सपने में भी नहीं सोचा था। उसकी बातों से उसे बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन फिर भी उसने अपने गुस्से को नियंत्रित किया और उससे बोली, अमन जी आपके घर से फ़ोन आया है, पापा जो अपनी मर्ज़ी से दे रहे हैं ना, उसके अलावा भी उन्होंने गाड़ी की डिमांड की है, ये आपको पता है? तो मतलब तुम्हें गाड़ी से प्रॉब्लम है ना, तो मैं पापा को मना कर दूंगा गाड़ी के लिए, फिर ठीक है ना? आपका मतलब है आपको भी दहेज चाहिए था और जो आपके घर वालों की नई डिमांड है सब पता है आपको, राइट? हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने, मुझे सब पता है, लेकिन तुम क्या चाहती हो ये मेरे समझ में नहीं आ रहा है। तुम ये शादी करना चाहती भी हो या नहीं? कहीं तुम अभी भी रेहान के बारे में ही नहीं सोच रही हो और इसलिए इस शादी से बचने के लिए ये बहाना ढूंढ रही हो? अमन ने शक भरे लहजे में कहा, जिससे श्रेयांशी भी थोड़ा बौखला गई। अमन जी आप इस बात को घुमाकर उसे पलटना चाहते हैं। आप रिहान को लेकर पूरी तरह निश्चिंत हैं क्योंकि आप बहुत अच्छे से जानते हैं हमें, इसलिए पॉइंट पर रहिए। आप क्या सोचते हैं ये तो हमने जान लिया है, और अब हमारी बात सुनिए क्योंकि शायद आप हमें अच्छे से नहीं जानते हैं। जानता हूँ, बहुत अच्छे से जानता हूँ तुम्हें। एक जागरूक नागरिक हो, अपने खुद के दम पर एक एनजीओ भी चलाती हो, बेसहारा लोगों के लिए सामाजिक कामों में भी बहुत एक्टिव रहती हो, सोशल इवेंट्स में भी तुमने दहेज के खिलाफ बहुत कुछ बोला है और उससे रिलेटेड केस भी लड़े हैं। बट श्रेयांशी, यहाँ पर बात अलग है। तुम्हारे पापा ने खुद 20 लाख रुपए देने की पेशकश की थी, हम नहीं आए थे उनके पास, और ये रिश्ता भी तुम्हारी तरफ से ही आया था, हमारी ओर से कोई पहल नहीं हुई थी। बट तुम्हें ये सब कैसे पता होगा? बिकॉज़ तुम बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रखती इस शादी में। तुम्हारे पापा ने ही कहा था इन सब के बारे में, तुम्हारे सामने कोई बात नहीं होगी। जब आप हमें इतने अच्छे से जानते हैं तो आपको पता होना चाहिए ना कि जब हमें पता चलेगा तो हमारा रिएक्शन क्या होगा। हम दूसरों की शादी में दहेज का लेना देना पसंद नहीं करते, तो ये तो हमारी खुद की शादी है, हम कैसे इतना गलत होने देंगे? वो गुस्से में बोली। तो ये अपने घर वालों से क्यों नहीं कहा तुमने? मैं अपने बड़ों के बीच में नहीं बोलता, उन्होंने जो डिसीज़न लिया मैंने वही मान लिया। हमारी बात अभी ख़त्म नहीं हुई है अमन जी, आपके घर वालों ने आपकी कीमत लगा दी और आप कह रहे हैं कि आप उनके सामने नहीं बोलेंगे। आप चुप रहें, लेकिन हम नहीं रहेंगे। और वैसे भी हम बचपन से ही समाज के खोखले नियमों को तोड़ते आए हैं, तो आज एक और सही, अगर ये शादी दहेज के बिना नहीं हो सकती है तो नहीं चाहिए हमें एक खरीदा हुआ सरकारी दूल्हा।
क्योंकि दहेज के बस दो ही मतलब होते हैं, या तो आपने दूल्हे को खरीद लिया है या फिर दुल्हन का आगे का खर्चा भी लड़की के माँ बाप ने एडवांस में ही दे दिया है। और अगर लड़की के आगे का खर्च भी अगर उसके पेरेंट्स को ही देना है तो लड़के का कोई हक नहीं बनता उसे अपनी पत्नी बनाकर साथ ले जाने का। अब आप हमें बताएँ कि हमारी शादी में दहेज का क्या रोल है, या आपकी कीमत है या हमारा आगे का खर्च, क्योंकि ये गिफ्ट तो बिल्कुल भी नहीं है। आपने जो अपनी सोशल इमेज बना रखी है वो आप ना हो, लेकिन हमने जो हमारी सोशल इमेज बाहर बनाई है वो वास्तविक है, फेक नहीं। श्रेयांशी की आंखों में आक्रोश साफ झलक रहा था और डर का तो नामो निशान नहीं था, जो कि अमन साफ देख सकता था। वो समझ गया था कि श्रेयांशी ये शादी तोड़ देगी, लेकिन अपने आत्मसम्मान और अपने वसूलों के साथ कोई समझौता नहीं करेगी। और अगर ये शादी टूट गई तो उसकी और उसके परिवार की इज्जत समाज में क्या रह जाएगी। इसलिए उसने श्रेयांशी की कड़वी बातों को ध्यान में ना रखकर बात को संभालते हुए कहा, श्रेयांशी प्लीज़ शांत हो जाओ और मेरी बात सुनो। जल्दबाजी में लिया गया कोई फैसला सही नहीं होता। तुम चिंता मत करो, मैं बात करूँगा पापा से, वो मेरी बात ज़रूर मानेंगे। मैं तुमसे वादा करता हूँ ये शादी बिना दहेज के ही होगी। श्रेयांशी उसे हैरानी से देखने लगी, जैसे वो समझने की कोशिश कर रही हो क्या अमन सच में मान गया है। अब ठीक है ना, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा। अभी बहुत देर हो गई है, सब मुझे ढूंढ रहे होंगे। हाँ आप जाइए। अमन चला जाता है, लेकिन श्रेयांशी की उलझन अब और बढ़ जाती है। वो समझ जाती है कि उसके पापा ने उसके लिए जीवन साथी चुनने में बहुत बड़ी गलती कर दी है। श्रेयांशी अपनी सोच में गुम थी। उसे समझ आ गया था कि उसकी शादी जिससे होने जा रही है उससे उसकी सोच बिल्कुल भी नहीं मिलती है। उसके पापा ने जब रिहान से रिश्ता तोड़ दिया था तब से उन्होंने सोच लिया था कि अब वो श्रेयांशी की शादी किसी सरकारी नौकरी करने वाले लड़के से ही कराएंगे ताकि उसका फ्यूचर सिक्योर रहे। श्रेयांशी के मन में रिहान से दूर होने का गम था और रिहान के सपने तोड़ने का गिल्ट भी। और इसी बीच उसे होश नहीं था कि उसकी शादी जिससे हो रही है उसके बारे में कुछ जान भी सके। उसके पापा ने जो भी निर्णय लिए उन्हें सहर्ष स्वीकार कर लिया। रिहान उसे बहुत पसंद करता था और वो भी उसे। श्रेयांशी ने जितने सपने रिहान के साथ देखे थे उससे भी ज़्यादा सपने रिहान ने श्रेयांशी के साथ सोचे थे। श्रेयांशी ये सब सोचते सोचते उन पलों में चली जाती है जब वो रिहान के साथ थी। रिहान, आप हमें यांसी क्यों बुलाते हैं? श्रेयांशी ने फ़ोन को एक से दूसरे कान पर लगाते हुए कहा, आपको सब प्यार से किस नाम से बुलाते हैं? श्रेया। श्रेया नाम से। आपके फ्रेंड्स और बाहर भी आपको सब इसी नाम से जानते हैं। नहीं, बाहर वाला कोई नहीं, बस हमारे घर वाले। तो आप तो मेरी होने वाली घर वाली हैं ना, मेरे साथ आपका रिश्ता यूनिक है, सबसे अलग, तो निक नेम भी यूनिक होना चाहिए ना। बातें बनाना तो कोई आपसे सीखे और नाम रखने का भी।
आपको सीखना है तो सीख सकती हैं, फ्री में सिखा दूंगा। और नाम तो मैंने हमारे बच्चों के भी सोच रखे हैं, रियांशी और रियांश। रिहान, आप भी ना, मतलब कैसे इतनी बातें कर लेते हो? ऑब्वियसली अपने मुंह से। इतने सपने भी मत देखा कीजिए रिहान, कभी कभी अपनी ही नज़र लग जाती है। और आपका साथ सपने जैसा लगता है हमें, बस डर है कहीं ये सपना टूट न जाए। ओह फो यांसी, आप फिर सेंटी बातें करने लगी, इसलिए आपने मुझे कॉल किया था। अरे हम तो भूल ही गए हैं, यूपीएससी के फॉर्म फिल हो रहे हैं, आप भरेंगे क्या? मैं भर के क्या करूँगा, वैसे भी कुछ महीनों बाद मैं पीएचडी भी कंप्लीट कर लूँगा, तो मुझे टाइम ही कहाँ मिलेगा। एंड you know ना, ये एग्ज़ाम इतना टफ है। I know, but try तो कीजिए। और वैसे हमने पहली बार आपसे कुछ कहा है, आप हमारी बात नहीं मानेंगे? ऐसा हो सकता है कि आपकी बात ना मानूं, मैं एग्ज़ाम ज़रूर दूंगा। मुझे आपसे यही उम्मीद थी रिहान। तभी रोशनी की आवाज़ से उसकी तंद्रा टूटी। श्रेया दी वरमाला के लिए बोल रहे हैं, आप तैयार हो ना? तभी वो उसके चेहरे की ओर देखती है। दी आप ठीक हो ना? आप रो क्यों रहे थे क्या? हम ठीक है रोशनी। अगर इतना दम घुट रहा है दी तो क्यों अपनी जीत पर अड़ी हैं आप? अभी भी वक्त है दी, छोड़ दीजिए ये जीत। रोशनी प्लीज़, तुम एक ही बात को बार बार क्यों दोहरा रही हो, जबकि तुम अच्छे से जानती हो इन सब का कोई फ़ायदा नहीं है। वो दोनों ही बात कर रही थी तब सिब्या अंदर आई। लोगों को सीख देना बहुत आसान होता है, लेकिन जब बात खुद के अमल करने की आए ना तो अच्छे अच्छों की फट जाती है, सिब्या ने अंदर आते हुए कहा। श्रेयांशी उसे असमंजस सी नज़रों में देखने लगी। क्यों मैडम भूल गई? मेरे टाइम पर तूने मुझे कितना ज्ञान दिया था, और वैसे भी तेरे मन से पूछे तो तू ये शादी नहीं करना चाहती। श्रेयांशी ने कहा, क्या है यार ये, तुम लोगों ने फिर से वही राग अलापना शुरू कर दिया जिस रास्ते हम चाह कर भी नहीं जा सकते हैं, तो बार बार हमें उस रास्ते का पता बताओगी तो उससे क्या होगा? क्यों हमारे जख्मों को कुरेदती हो? सच हमेशा कड़वा ही होता है श्रेया, और आज के टाइम पर सबसे बड़ा सच ये है कि तेरे दिल में आज भी रिहान है, तुम आज भी उसी से प्यार करती हो, ये सब तुम अच्छे से जानती हो पर मानती नहीं हो। और तुम ये शादी अपने पापा के लिए कर रही हो, और तुम्हारे पापा तुम्हारी शादी अमन से इसलिए कर रहे हैं कि क्योंकि उन्हें लगता है कि तुम इस शादी में बहुत खुश रहोगी, पर नहीं, तुम खुश नहीं रहोगी, और अमन के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। अमन अपनी सफलता के मद में चूर एक घमंडी इंसान है, और तुम इतनी सक्सेसफुल वुमेन होने के बाद भी डाउन टू अर्थ टाइप की लड़की हो। I am hundred percent sure तुम दोनों की कभी नहीं निभेगी। इनफ सिब्या, क्या चाहती हो तुम? हम इस शादी से भाग जाएं और रिहान के पास चले जाएं और छोड़ जाएं हमारे फैमिली को एक जिल्लत भरी ज़िंदगी जीने के लिए, ताकि उन्हें सब उंगली से बताएं कि यही वे लोग हैं जिनकी बेटी ने ऐसा काम किया कि ये सिर उठा के नहीं चल सकते हैं। You know what सिब्या, हमारी फैमिली में कोई ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, दादाजी के पास बहुत पुश्तैनी ज़मीन है। उन्होंने किसी को बुआ या चाचा जी को किसी को ज़्यादा पढ़ने ही नहीं दिया, लेकिन पापा ने जैसे तैसे उन्हें समझा कर अपनी पढ़ाई पूरी की और डॉक्टर बन गए। और उनकी जब जॉब लग गई तब दादाजी को बिल्कुल पसंद नहीं आया उनका जॉब करना, लेकिन पापा ने उनके खिलाफ जाकर अपना काम जारी रखा और इतने बड़े डॉक्टर बन गए। दादाजी भी ज़्यादा दिन उनसे दूर ना रह सके। समय के साथ थोड़ा बदलाव आया। हमारे घर के लड़कों को पढ़ने की और जॉब करने की इजाज़त है, पर लड़कियों को बस पढ़ने तक की ही है। जब हमने वकील बनने का फैसला किया तो सब उस फैसले के खिलाफ थे, पर हमारी जिद के आगे पापा को झुकना ही पड़ा। हम वकील तो बन गए, लेकिन हमारे पूरे परिवार की सोच हमारे लिए बदल गई। उन लोगों के हिसाब से हम अब मनमानी करेंगे और कुछ गलत काम भी कर सकते हैं, पर हमने हमेशा उन लोगों को हमारे काम से गर्व महसूस कराया है और अब सबकी सोच बदलने भी लगी है। ये सब समझती हूँ मैं, लेकिन तुम अपने बारे में क्यों नहीं सोच सकती हो? सिब्या, अगर तुम्हारे हिसाब से हम हमारे बारे में सोचें ना तो हमारी फैमिली जो पहले हमारे बारे में सोचती थी ना उस सोच पर मुहर लगाएगी और हमारी बहनों की भी पढ़ाई शायद रोक दी जाए, क्योंकि इन सब का इल्ज़ाम हमारी पढ़ाई पर ही लगेगा। और हम इतने स्वार्थी कभी नहीं हो सकते कि अपने घर वालों की इज्जत और अपनी बहनों का भविष्य दांव पर लगाकर अपनी खुशियाँ मनाएं। उसकी बात सुनकर सिब्या भी इमोशनल हो जाती है और रोशनी की आंखों में से भी आंसू निकल जाते हैं। अरे रोशनी, तुम भी यहीं अटक गई और सिब्या तुम भी, वरमाला के लिए देर हो रही है, जल्दी चलो, आ रहे हैं अंकल जी, सिब्या ने कहा। और तुम दोनों अभी से इमोशनल मत हो, अभी विदाई में समय है। डॉक्टर साहब ऐसा कहकर तेज़ी से वहाँ से निकल जाते हैं। तीनों ही उनकी बात सुनकर खुद को नॉर्मल करती हैं और वरमाला के लिए चली जाती हैं। एक बड़ा सा हॉल जहाँ की सजावट बहुत शानदार थी और स्टेज को बहुत करीने से सजाया गया था। सब दुल्हन का ही इंतज़ार कर रहे थे। तभी म्यूजिक सिस्टम में ढोल नगाड़े का स्वर गूंजने लगता है और हॉल में श्रेयांशी अंदर आती है। अमन श्रेयांशी की ओर देखता है, उसका चेहरा मुरझाया हुआ था। उन दोनों को स्टेज पर छोड़कर सब नीचे आ जाते हैं। दोनों के हाथ में वरमाला होती है। अमन सबकी नज़र बचाकर धीरे से उससे कहता है, मैंने पापा से बात कर ली, वो मान गए हैं। श्रेयांशी के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। थैंक्स. वरमाला और आशीर्वाद समारोह संपन्न होने के बाद सबको फेरों की तैयारी के लिए कहा जाता है। श्रेयांशी जब वहाँ से जाने लगती है, अमन की नज़र उसकी उंगली पर जाती है। एक मिनट श्रेयांशी रुको, तुमने सगाई की अंगूठी गलत उंगली में पहनी है। वो हमारी इस उंगली में स्वेलिंग आ गई है, इसलिए हमने दूसरी उंगली में पहन ली है। पर अभी कोई देखेगा तो क्या कहेगा, आज के दिन तो पहन लो।
बट हमें इसमें दर्द हो रहा है और अभी किसी का ध्यान थोड़े ना जाएगा। प्लीज़ यार, आज की ही तो बात है, इतने से दर्द से कुछ थोड़े ना होगा। फेरों का मुहूर्त एक या दो घंटे बाद का ही है, इतने से टाइम तक तो पहन ही सकती हो। ठीक है, हम पहन लेंगे। श्रेयांशी अपने रूम में आ जाती है। इस समय उसके आसपास उसकी कजिन सिस्टर थी, लेकिन उसका ध्यान वहाँ नहीं था। वो फिर अपने यादों में खो जाती है। एक दिन सगाई के बाद रेहान की फैमिली श्रेयांशी के घर लंच के लिए आई थी। यांसी, तुम्हारी अंगुली में क्या हुआ? कुछ नहीं रिहान, वो हम सुबह सब्जी काट रहे थे तो कट गई, तो इसमें से रिंग निकाल दीजिए। ये आप क्या कह रहे हैं रिहान, आपके घर वाले बाहर बैठे हैं और हम सगाई की अंगूठी निकाल दें? कैसी बातें कर रहे हैं आप, क्या सोचेंगे सब हमारे बारे में? बस इतनी सी बात, मेरे पास इसका भी सॉल्यूशन है। रिहान ने उसकी उंगली से रिंग निकालकर उसकी ही पास वाली उंगली में डाल दिया। अब ठीक है ना, बट रिंग इसमें नहीं पहनते हैं। तो ये बताइए, सगाई पर रिंग इसी उंगली में क्यों पहनाई जाती है? क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इस उंगली की नसें दिल तक जाती है, तो इस उंगली में रिंग इसलिए पहनाई जाती है क्योंकि इसका कनेक्शन दिल से होता है। तो फिर इस उंगली का कनेक्शन भी इस उंगली के साथ होता है ना, तो फिर ये दिल से ही कनेक्ट हुई ना। आपके पास हमेशा ऐसे ही अजीबो-गरीब लॉजिक होते हैं। आजकल आप हमें कुछ ज़्यादा ही नोटिस करने लगी हैं यांसी। चलिए अब आपको हम अपना पूरा घर दिखा देते हैं, जैसी आपकी इच्छा। श्रेयांशी की एकदम से तंद्रा टूटी और उसे जब याद आया कि आज उसकी शादी किसी और के साथ है तो उसका दिल तड़प उठा। उसके मन में रह रह कर रेहान का ख्याल आ रहा था। तभी उसका फ़ोन बज उठा। दूसरी बार रिंग होने पर उसने फ़ोन उठा लिया। तुम हमें फ़ोन क्यों कर रही हो शिव्या? हम कमरे में ही तो हैं, अंदर आ जाओ। अपना मुंह बंद रख और मेरी बात सुन, जल्दी अपने रूम से बाहर आ, कोई सवाल नहीं, जल्दी आ। श्रेयांशी बिना कुछ कहे बाहर आती है। उसके आते ही शिव्या उसका हाथ पकड़कर एक ओर ले जाती है, जहां पर अमन अपने सबसे खास दोस्त सतांश से बात कर रहा था। पर वो दोनों एक ओर खड़े थे, पर वो वहां से श्रेयांशी और शिव्या को नहीं देख पा रहे थे। सतांश, वैसे तूने बात को तो बहुत अच्छे से हैंडल कर लिया है, पर श्रेयांशी भाभी को आज नहीं तो कल पता चल ही जाएगा, फिर तू क्या करेगा? अमन ने कहा, शादी हो जाने के बाद मुझे कुछ छिपाने की ज़रूरत ही कहाँ है, बस जैसे तेरे ये शादी हो जाए। मुझे पता था श्रेयांशी को जब दहेज के बारे में पता चलेगा तो उसका रिएक्शन कुछ ऐसा ही होगा। वो इस शादी से पीछे भी हट सकती है और अगर अब ऐसा होता है तो क्या इज्जत रह जाती मेरे और मेरे परिवार की। इसलिए मैंने और पापा ने श्रेयांशी के पापा से इस बारे में बात की, तो पता है उन्होंने क्या किया? उन्होंने श्रेयांशी की तरफ से माफ़ी भी मांगी और जो वो गाड़ी देने के लिए आनाकानी कर रहे थे ना, उसके लिए भी वो तैयार हैं। बस ये लेन देन का काम श्रेयांशी के सामने नहीं होगा। सतांश ने कहा, वाह बेटा, तूने तो कमाल कर दिया। वहाँ पर तेरे होने वाली पत्नी तुझे हीरो समझ रही है कि तेरी वजह से यह शादी बिना दहेज के हो रही है, पर उन्हें क्या पता तुझे पूरा दहेज मिल रहा है।
अरे मैं तो कहता हूँ तुझे तो इससे भी ज़्यादा मिलना चाहिए, सरकारी नौकरी है तेरी, क्या कमी है तुझ में? अरे लोग तो जो छोटी मोटी नौकरी करते हैं उन्हें भी इतना देते हैं कि पूछ मत, और तेरी तो फिर भी इतनी बड़ी पोस्ट है। पता नहीं तूने भाभी की इतनी बातें कैसे सुन ली, इतने रिश्ते आए थे तेरे लिए, पता नहीं तूने यही क्यों चुना, जबकि वो सब तो तुझे कितना कुछ देने को तैयार थे। उसकी बात पर अमन ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, यार तुम जानते हो ना मेरी फैमिली को, ये लोग अपनी जाति बिरादरी में ही शादी करते हैं और बाकी जो भी रिश्ते आ रहे थे तो उन सब में लड़कियां या तो कम पढ़ी लिखी होती थीं या सुंदर नहीं होती थीं, और मैं किसी ऐरी गैरी से तो शादी कर नहीं सकता हूँ ना। अभी श्रेयांशी को देख, पढ़ी लिखी सुंदर आज के ज़माने की स्मार्ट लड़की है, और वैसे भी इसकी वकालत तो मैं शादी के बाद वैसे भी छुड़ा दूंगा, बस एक बार ये शादी हो जाए। और हाँ, मैंने ये रिश्ता श्रेयांशी के घर भिजवाया था, एक सोशल इवेंट में देखा था इसे। श्रेयांशी के दिमाग ने तो जैसे काम करना ही बंद कर दिया, वो वहाँ से दंदनाते हुए चली गई। और वहीं शिव्या ने अपना फ़ोन देखा जिसमें उसने वीडियो बनाई थी और उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। श्रेयांशी उसके पापा के कमरे में आई। वहाँ पर उसकी माँ, पापा, चाचा और बुआ बैठे कुछ बातें कर रहे थे। श्रेयांशी बहुत गुस्से में थी। जितना गुस्सा वो अमन पर थी उतना ही गुस्सा उसे अपने माँ पापा पर आ रहा था। गुस्से से वो कांप रही थी। हम यह सब क्या सुन रहे हैं पापा? उसके आंखों में से आंसू बहने लगे थे। उसकी बात सुनकर सब उसके पास आए। श्रेया, क्या हुआ बेटा, आप रो क्यों रही हैं, क्या हुआ है, बोलिए श्रेया। रुचिका ने उसका चेहरा हाथों में लेते हुए कहा, पर श्रेयांशी ने उसके हाथों को नीचे कर दिया। ये तो आप हमें बताइए कि हमने क्या बिगाड़ा है आपका, किस बात की सज़ा दे रहे हैं हमें? क्या हम बोझ हो गए हैं आपके लिए जिसे आप बस जैसे भी हो सके अपने सिर से उतारना चाहते हैं? श्रेयांशी, क्या बकवास कर रही हैं आप, ये कोई तरीका होता है बात करने का? नहीं पापा, आज नहीं, आज हमारा तरीका चाहे जो भी हो, आपको हमारी बात सुननी होगी, आपको हमारे सवालों के जवाब देने होंगे। तभी वहाँ रोशनी और शिव्या भी आ जाते हैं। श्रेयांशी को कभी किसी ने भी इतने गुस्से में नहीं देखा था। सबको लगा उसके पापा भी अब बहुत गुस्सा हो जाएंगे, पर वो उसके पास आकर प्यार से बोले, हम जानते हैं आपके सवाल क्या हैं, पर बेटा हम जो भी कर रहे हैं आपकी खुशी के लिए कर रहे हैं। अमन बहुत अच्छे हैं, आप उनके साथ बहुत खुश रहेंगी। अच्छे तो रिहान भी थे ना पापा, खुश तो हम उनके साथ भी रहते, तो फिर आपने उनसे हमारा रिश्ता क्यों तोड़ा? उनके साथ हमारा रिश्ता अनमोल था, पर अमन के साथ हमारा रिश्ता आपने खरीदा है और खरीदी हुई चीज़ें अक्सर बिक जाया करती हैं जब उनके भाव खरीदे हुए दाम से ज़्यादा हो। श्रेयांशी, ज़िंदगी किताबी बातों से नहीं कटती है। रिहान के साथ आपका कोई भविष्य नहीं है। भले ही हमें आज कीमत चुकानी पड़े, पर इस बात की खुशी रहेगी कि हमने आपको उज्जवल और सुरक्षित भविष्य दिया है।
आप हमारे जन्मदाता हैं पापा, भाग्य विधाता नहीं। आप हमारे लिए अमृत लेंगे पर वो जहर में बदल जाए तो उसमें आपका कोई दोष नहीं होगा, क्योंकि हमारे भाग्य में जहर है तो हमें वही मिलेगा। आप कितनी भी कोशिश करें पर उसे अमृत में नहीं बदल पाएंगे। अगर हमारे नसीब में खुशियां हैं तो वो हमें ज़रूर मिलेंगी, आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं होगी। और अगर माँ बाप ऐसे खुशियाँ खरीद सकते हैं ना तो दुनिया की कोई भी बेटी दुखी नहीं होती। डॉक्टर साहब के पास उसकी बातों का कोई जवाब नहीं था। तभी उसकी बुआ बोली, अरे बेटा, ऐसे रिश्ते बार बार हाथ नहीं लगते हैं। ये रिश्ता उन्हीं की तरफ से आया था बुआ, हम नहीं गए उनके यहाँ आगे से। देख श्रेयांशी, सरकारी नौकरी वाले लड़के ऐसे ही नहीं मिलते, और तू तो बड़ी नसीबों वाली है जिसके लिए आगे से ऐसा रिश्ता आया है। नहीं चाहिए बुआ हमें ऐसा खरीदा हुआ सरकारी दूल्हा जिसकी कीमत भी उसके घर वालों ने तय कर दी, जो अपने फ़ायदे के लिए झूठ बोले, हमें अभी से ही अंधेरे में रखे। आप सोच रहे हैं कि आप हमें बहुत अच्छी जगह भेज रहे हैं, पर बिना मांगे दिया जाए तो वो भेंट होती है, पर मुँह से मांगा जाए तो वो भीख होती है। और आप हमें बताइए कि भीख मांगने वालों को क्या कहा जाता है? भिखारी ही कहा जाता है ना। उसकी बात सुनकर सब निःशब्द हो गए, किसी को समझ ही नहीं आया कि कोई क्या कहे। तभी उसके चाचा जी ने कहा, हम तुम्हारी बातों को समझते हैं, पर अब घर से बारात लौटी तो इस घर की क्या इज्जत रह जाएगी बेटा, इसलिए हम तुम्हारे आगे हाथ जोड़ते हैं, ये शादी कर लो बेटा। श्रेयांशी ने आस भरी नज़र से अपने माँ पापा की ओर देखा, पर उन्होंने कुछ नहीं कहा। तो उसने अपने चाचा जी के जुड़े हाथों को नीचे किया और अपने आंसू पोंछते हुए बोली, आपकी खुशी के लिए तो हमने रिहान को छोड़ दिया, तो ये तो बहुत छोटी बात है। आपकी खुशियाँ, आपकी इज्जत, आपका मान सम्मान हमें हमारी जान से भी ज़्यादा प्यारा है। लेकिन आप हमारी शादी पर जो दहेज सारी भीख दे रहे हैं ना, वो आप अमन या उनकी फैमिली को नहीं बल्कि हमें सबके सामने हमारे हाथों में देंगे। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो हम मंडप में नहीं बैठेंगे। ऐसा कहकर वो तेज़ी से वहाँ से भाग गई और अपने कमरे में आ गई और अपने घुटनों के बल बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। उसे बहुत तकलीफ़ हो रही थी। आज किसी ने भी उसका साथ नहीं दिया। सबको समझ आ गया था कि अमन उसके लिए ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी किसी ने इस बात का जिक्र तक नहीं किया, बल्कि उसे ही समझौता करने को कहा। वो इस वक्त रिहान को बहुत मिस कर रही थी। उसे पता नहीं क्या सूझा कि उसने अपने फ़ोन से रिहान को कॉल कर दिया, लेकिन रिंग जा पाती इससे पहले ही उसने फ़ोन कट कर दिया और फिर से सिसकने लगी। उसे उसकी और रिहान की आखिरी मुलाकात याद आने लगी जब वो एक मंदिर में गई थी, तब वो रिहान से मिल गई थी। श्रेयांशी जैसे ही भगवान को प्रणाम करके उठने लगती है तभी उसे रिहान नज़र आता है, तो वो जल्दी से अपना चेहरा दुपट्टे से कवर करती है और जल्दी से बाहर आने लगती है।
उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो रिहान का सामना कर सके, लेकिन जैसे वो मंदिर से बाहर आने लगी तभी वो रिहान से टकरा गई। रिहान ने कहा, सॉरी, लेकिन तभी उसे उसकी शक्ल दिखाई देती है। श्रेयांशी तो उससे नज़रें भी नहीं मिला पा रही थी। श्रेयांशी का गला सूखने लगा। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे और रिहान समझ रहा था कि वो अभी क्या सोच रही होगी। रिहान ने कहा, यांसी, आप आप ठीक है ना? श्रेयांशी ने कहा, जी, वो हम हम ठीक हैं। श्रेयांशी को डर लग रहा था कि रिहान उसे कुछ सुना देगा और वो सब सहन कर सकती है, पर रिहान की नज़रों में अपने लिए नफ़रत नहीं। दोनों ने एक दूसरे का साथ निभाने की कस्में खाई थी और जब रिहान का बुरा समय चल रहा था तब उसे उसका साथ छोड़ना पड़ा। रिहान ने कहा, इतना ऑकवर्ड फील करने की ज़रूरत नहीं है यांसी, जो भी हुआ उसमें आपकी कोई गलती नहीं है। मैं जानता हूँ आपने बहुत कोशिश की थी बट अंकल नहीं माने। इवन मैंने और माँ पापा ने भी बहुत ट्राई किया, बट छोड़ो ये सब, और कैसी हैं आप? श्रेयांशी की आंखों में नमी तैर गई। रिहान, हमें माफ़ कर दीजिए, हम इस रिश्ते को बचाने के लिए कुछ नहीं कर पाए। आपको गिल्टी फील करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और किसने कहा हमारा रिश्ता नहीं बचा? हम सबसे पहले दोस्त थे ना, तो क्या हम अब दोस्त नहीं हैं? आप हमेशा मेरे बेस्ट फ्रेंड रहेंगे रिहान, आपकी जगह कोई भी नहीं ले सकता है। मेरी ज़िंदगी में भी यांसी की जगह कोई भी नहीं ले सकता है, कभी भी नहीं। और हाँ, आपकी ज़िंदगी में कभी भी कोई भी मुसीबत आ जाए तो आपका ये बेस्ट फ्रेंड हमेशा आपके साथ है, जब भी ज़रूरत हो बस एक आवाज़ लगा लेना, मैं आ जाऊँगा। श्रेयांशी का गला भर आता है, वो कुछ बोल नहीं पाती है और रिहान वहाँ से चला जाता है। वो बस कुछ कदम ही चला होता है कि वापस आया और श्रेयांशी को अपने गले से लगा लिया और बिना उसकी ओर देखे ही कहा, आपको दुनिया भर की सारी खुशियाँ मिले, गुड बाय यांसी। उसके एक आंख से आंसू की बूंद छलक आई जो श्रेयांशी ने अपने कंधे पर महसूस की। वो उससे अलग होकर बिना उसकी ओर देखे ही सीधा आगे बढ़ गया और श्रेयांशी बेबस खड़ी उसे जाते देख रही थी। वो समझ गई थी ये उनकी आखिरी मुलाकात है। श्रेयांशी ने एकाएक ही रिहान को कॉल कर दिया। उसने दूसरी बार में फ़ोन उठा लिया। हेलो हेलो। श्रेयांशी की हिम्मत नहीं हो रही थी कुछ कह पाने की, वो क्या कहे उसे खुद ही नहीं समझ आ रहा था। हेलो हेलो श्रेयांशी। उसके मुंह से श्रेयांशी सुनकर ही श्रेयांशी का रोना फूट पड़ा। उसके रोने की आवाज़ से रिहान परेशान हो गया। यांसी आप ठीक है ना, प्लीज़ रोना बंद कीजिए। लेकिन उसका रोना बंद नहीं हुआ। उधर से रिहान की आवाज़ आ रही थी पर उसने कॉल कट कर दिया और वह अपने मुंह को ढक कर रोने लगी। उसके रूम में शिव्या और रोशनी आते हैं। शिव्या उसे रोते देख अपने गले से लगा लेती है। चुप हो जा श्रेया, देखना शिवी, किसी ने भी हमारे फेवर में कुछ नहीं बोला, वो सिसकते हुए बोली।
कोई आपके साथ हो या ना हो, मैं हूँ दी, आप यहाँ से चले जाइए, जो भी होगा मैं संभाल लूँगी। रोशनी ने उसका हाथ पकड़ कर कहा, हम कायर नहीं हैं जो भाग जाएंगे और ना ही स्वार्थी हैं जो अपने परिवार को ऐसे बीच मझधार में छोड़ जाएंगे। हमारे साथ तो जो हुआ सो हुआ, पर तुम्हारे साथ हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे रोशनी, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करना। श्रेया संभाल खुद को, तुम तो बहुत स्ट्रांग हो। नहीं सिब्या, हम बहुत कमज़ोर हैं, यहाँ पर कुछ गलत हो रहा है, हम उसके खिलाफ आवाज़ भी नहीं उठा सकते हैं। हमारे साथ गलत हो रहा है पर हम कुछ नहीं कर सके तो हम किसी और के लिए क्या लड़ेंगे? वो अमन क्या हमारी वकालत छुड़वाएगा? हम खुद छोड़ देंगे, कुछ नहीं हो सकता है हमसे। रिहान के साथ थी तो गलत किया था हमने। और वो फिर रोने लगी और अचानक बेहोश हो गई। रोशनी और सिब्या ने बहुत मुश्किल से उसे संभाला और बेड पर लिटा दिया। सिब्या गुस्से में उठकर डॉक्टर साहब के रूम की ओर चली गई, जहां सब बैठे थे। कैसे लोग हैं आप सब, आपकी बेटी इतनी तकलीफ़ में है और सिर्फ आप लोगों की वजह से। बहुत चिढ़ते हैं ना आप लोग रिहान के नाम से, पर आप भूल रहे हैं रिहान को श्रेयांशी के लिए आप लोगों ने चुना था, उसका बॉयफ्रेंड नहीं था वो। और जब श्रेयांशी को उससे अटैचमेंट हो गई तो आप लोगों ने ये रिश्ता तोड़ दिया। गलती आप लोगों की थी और आज भी आप लोग ही गलत हो, जिसकी सज़ा श्रेयांशी भुगत रही है। आप लोगों को मैंने वो वीडियो दिखा दिया, लेकिन फिर भी आप लोगों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो उन सब पर बिफर पड़ी थी। डॉक्टर साहब ने उसके पास आकर प्यार से कहा, चिंता ना करें सिब्या, आपकी दोस्त के साथ कुछ गलत नहीं होगा, जाइए उनके पास, थोड़ी ही देर में उनकी शादी है। सिब्या को कुछ समझ नहीं आया, पर वो बिना किसी सवाल के वापस आ गई। श्रेयांशी को भी होश आ गया था। तभी कोई उन्हें बुलाने के लिए आया तो उन दोनों ने उसे वापस ठीक से तैयार किया और भारी मन से उसे नीचे लेकर आ गए और दूल्हे के पास उसे बैठा दिया। दूल्हे का चेहरा सेहरे की वजह से ठीक से दिख नहीं रहा था। श्रेयांशी को तो जैसे कोई होश था ही नहीं, वो तो बस एक कठपुतली की तरह ही जैसे उससे कहा जा रहा था वैसे किए जा रही थी। जैसे ही कन्यादान किया जाता है तो श्रेयांशी का हाथ दूल्हे के हाथ में दिया जाता है तो उसकी आंखों से आंसू निकल जाते हैं, जो कि दूल्हे के हाथ पर पड़ते हैं और उसके हाथ की पकड़ श्रेयांशी के हाथ पर कस जाती है और कुछ देर बाद ही विवाह संपन्न हो जाता है। पंडित जी वर वधू को सबका आशीर्वाद लेने को बोलते हैं, लेकिन तभी अमन के पापा कहते हैं, वर वधू को आशीर्वाद बाद में मिलेगा, पर पहले समधी जी हमें हमारी भेंट तो दे दीजिए। जिस पर डॉक्टर साहब मुस्कुराने लगते हैं। डॉक्टर साहब मुस्कुराते हुए बोलते हैं, समधी जी पहले आशीर्वाद तो दे दीजिए।
इस बात पर अमन के पापा भड़कते हुए कहें, देखिए समधी जी, बाकी बातें बात में, इस बारे में पहले ही बात हो चुकी है। अरे इतनी भी क्या जल्दी है, ये सब बात हम सुबह करते हैं, अभी बाद ही विदाई का मुहूर्त है। कैसी बातें कर रहे हैं आप डॉक्टर साहब, जब तक आप पूरे बीस लाख रुपए हमारे हाथ में नहीं रख देते तब तक हम दुल्हन को लेकर नहीं जाएंगे। श्रेयांशी का खून खौलने लगा। वो जैसे ही कुछ बोलने को हुई तभी दूल्हे ने उसका हाथ पकड़ लिया और वो चुप हो गई। पर उसे ये स्पर्श जाना पहचाना लगा, पर उसने कुछ नहीं कहा। फिर आपको गाड़ी भी तो चाहिए थी ना, श्रेयांशी के चाचा जी ने कहा। हाँ, पर पहले बीस लाख रुपए आप दे रहे हैं तो ठीक है, वरना हम अपने बेटे को लेकर जा रहे हैं। हाँ अंकल बिल्कुल जाइए, पर अपने बेटे को साथ लेकर, मैं अभी लेकर आता हूँ। आयुष श्रेयांशी का भाई ऐसा कहकर वहाँ से चला जाता है और साथ में अमन को लेकर आता है, जो कि बहुत गुस्से में होता है। उसे देखकर सब भौचक्के रह जाते हैं और श्रेयांशी के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है कि उसकी शादी किससे हो गई है। वो अपने पास खड़े दूल्हे के चेहरे से चेहरा हटा देती है, जो उसके चेहरे पर हैरानी और खुशी के मिले जुले भाव आ जाते हैं, क्योंकि वो लड़का और कोई नहीं खुद रिहान था। ये सब क्या है और ये लड़का कौन है और अमन तुम वहाँ क्या कर रहे हो और ये लड़का यहाँ आया कैसे? अमन के पापा उसके पास आकर बोले, मुझे नहीं पता पापा, पता नहीं किसी ने पीछे से मुझे बेहोश कर दिया। और वो श्रेयांशी के पास आकर बोला, दिखा ही दी ना अपनी औकात, मुझे पता था तुम इससे ही शादी करना चाहती थी, इसलिए इतने नखरे दिखा रही थी। तुमने जो धोखा दिया है ना उसके लिए तो मैं तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं, तुम जैसी निहायती। तभी रिहान बोल पड़ा, यांसी के खिलाफ एक शब्द भी मत बोलना अमन चौहान, वरना ज़िंदगी भर उन शब्दों के लिए तुम्हें अफसोस रहेगा। डॉक्टर साहब ने कहा, आप कह रहे थे ना समधी जी आप अपने बेटे को लेकर चले जाएंगे, तो अब किस बात का इंतज़ार है, जाइए। अमन और उसके साथी की वहाँ कुछ बखेड़ा खड़ा करने की कोशिश की तो आयुष ने कहा, ओ हेलो, ना हो सके जीजा जी, आपका ये वीडियो देखिए और आपके पूजनीय पिता ने जो वचन कुछ समय पहले बोले हैं ना, उसका वीडियो अगर पुलिस के पास और मीडिया के पास भेज दिया ना तो बची खुची जो इज्जत है वो भी चली जाएगी और आपकी सरकारी नौकरी भी। तो अपना बोरिया बिस्तर लेकर के निकलिए। अमन को उसकी बात सही लगी। थोड़ी ही देर में अमन और बाकी लोग चले जाते हैं। अब तो खुश है ना बेटा आप, क्योंकि आपका दूल्हा खरीदा हुआ नहीं है। पर पापा ये सब कैसे हुआ और रिहान आप यहाँ कैसे, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। रिहान ने कहा, ये तो तुम्हें अंकल ही बताएंगे। डॉक्टर साहब ने कहा, जब श्रेयांशी रूम में चली गई तब सिब्या ने वो वीडियो सबको दिखाया जिससे हमारा दिमाग ठनका। बात दहेज तक तो ठीक थी, पर हमने उनसे पहले ही बात कर ली थी कि श्रेयांशी शादी के बाद भी वकालत नहीं छोड़ेगी, लेकिन वो तो अभी भी अपनी बात से मुकर गया।
हम सोचते थे कि उसके घर वालों की सोच चाहे जैसी भी हो, पर कम से कम उसकी सोच तो अच्छी होगी, पर हम गलत थे, बहुत गलत। चाचा जी ने कहा, और तभी मेरे दिमाग में रिहान का ख्याल आया और मैंने इनके पिताजी से बात की। उन्होंने हमें माफ़ भी कर दिया और शादी के लिए भी राज़ी हो गए। पर उन्होंने ये कहा कि पहले हम रिहान से बात कर लें, क्योंकि रिहान की खुशी में ही उनकी खुशी है। फिर मैंने भाई साहब को समझाया और ये समझ भी गए कि श्रेयांशी की असली खुशी रिहान के साथ है। रुचिका ने कहा, और फिर मैंने शिव्या के पति जो कि रिहान जी के दोस्त हैं, उनसे इनके बारे में पता करने को कहा। और सबसे अच्छी बात ये थी कि यहाँ से पास में ही रिहान जी की बहन का ससुराल है, ये वहीं कुछ काम से आज ही आए थे, तब हमने इनके पास जाने का फैसला किया। तेरे पापा में इतनी हिम्मत नहीं थी कि ये जाकर इनसे बात करें, इसलिए इन्होंने हमें और तेरे चाचा जी को इनसे बात करने के लिए भेजा। रिहान ने कहा, और जब इन्होंने हमें सारी बात बताई तब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए, लेकिन तभी आपका कॉल आया और आप कुछ बोली भी नहीं, पर मैं आपकी आवाज़ सुनकर समझ गया था कि आप इस शादी से खुश नहीं हैं, और तब मैंने तुरंत शादी के लिए हाँ कह दी। आयुष ने कहा, और बाकी दूल्हा बदलने का काम मैंने कर दिया। श्रेयांशी की आंखें भर आई। आप सभी ने हमारे लिए ये सब किया और हम पता नहीं क्या क्या सोचे जा रहे थे। तभी डॉक्टर साहब उन दोनों के पास आए और रिहान से कहा, हमें याद है बेटा, जब आपका रिश्ता श्रेयांशी के साथ हुआ था तब आपने दहेज लेने से साफ इनकार कर दिया था, लेकिन ये भेंट हमने श्रेयांशी के लिए ही रखी है, कृपा करके आप इसे स्वीकार करें। यह कहते हुए उन्होंने उसके हाथ में बीस लाख का चेक रख दिया। रिहान ने कहा, मुझे तो लगा था कि शायद अब आपको मुझ पर विश्वास होने लगा है, पर मैं गलत था। आपको तब भी मुझ पर विश्वास नहीं था और आज भी नहीं है, इसलिए तो आप मुझे यह बीस लाख रुपए दे रहे हैं। डॉक्टर साहब ने कहा, अरे नहीं बेटा, ये तो बस उपहार है, आप इसे अन्यथा न लें, हमारा ऐसा कोई मतलब नहीं था। रिहान ने कहा, हमें बस आपका आशीर्वाद चाहिए और कुछ नहीं। मेरे पिताजी की संपत्ति गई है पापा, पर मेरा हौसला और मेरी लगन और मेरी मेहनत नहीं। आप चिंता न करें, आपकी बेटी को कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी, यह मेरा वादा है आपसे। श्रेयांशी के माँ पापा की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। रुचिका ने कहा, आप दोनों हमेशा ऐसे ही साथ रहिए, आप पुरानी बातों को ध्यान में ना रखें, जो भी हुआ उसमें श्रेयांशी की कोई गलती नहीं थी, उन सब के लिए हो सके तो हमें माफ़ कर दीजिएगा, पर हमारी बेटी का ध्यान रखिएगा। श्रेयांशी की माँ ने हाथ जोड़कर कहा, पर रिहान ने उनके हाथ पकड़ते हुए कहा, ऐसा मत कीजिए, प्लीज़, आप बड़ी हैं और बड़ों के हाथ आशीर्वाद देते हुए ही अच्छे लगते हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ, किसी भी पुरानी बात से श्रेयांशी को कोई कुछ नहीं कहेगा। मेरे माँ पापा वैसे भी इन्हें बहुत पसंद करते हैं और इस शादी से वो बहुत खुश हैं। डॉक्टर साहब ने श्रेयांशी के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, हमारी बेटी अनमोल है और उसका दिल्हा भी अनमोल है, खरीदा हुआ नहीं। पर अब ये चेक आप रख लीजिए बेटा, ये आपका ही है। श्रेयांशी फफक पड़ी और उनके गले लगकर रोते हुए बोली, आपने हमें रिहान दे दिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए पापा, हमारे लिए बस आपका आशीर्वाद ही काफ़ी है। उनकी भी आंखें भर आई। उसके बाद सबने हंसी खुशी उसकी विदाई कर दी। डॉक्टर साहब ने कहा, जो होता है अच्छे के लिए ही होता है ना रुचिका, अगर आज यह सब नहीं होता तो हम एक नायाब हीरा खो देते। रुचिका ने कहा, सही कह रहे हैं आप, जब भी ऐसा कुछ होता है तो परिवार का सपोर्ट मिल जाए ना तो शायद यह दहेज नाम की कुप्रथा खत्म ही हो जाए, क्योंकि जब देने वाला देगा ही नहीं तो लेने वाला ही क्या कर सकता है। और हमें गर्व है अपनी बेटी पर जो गलत को गलत कहने का दम रखती है, लेकिन अपने परिवार के लिए गलत सहने को भी तैयार थी और हमारे पर भी, जिन्होंने उसके साथ गलत नहीं होने दिया। बुआ जी ने कहा, बिल्कुल सही कहा भाभी, और हमें भी अपने भाई भतीजे पर गर्व है। इन लोगों ने घर की इज्जत पर आंच भी नहीं आने दी और श्रेया के साथ भी गलत नहीं होने दिया, और भैया ने भी समय रहते अपनी गलती सुधार ली। सब मुस्कुराने लग जाते हैं। दूसरी ओर रिहान और श्रेयांशी गाड़ी में बैठे दिल्ली जा रहे हैं। रिहान के चाचा ने सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली थी, लेकिन उनका दिल्ली वाला घर रिहान के नाम था, इसलिए वो अभी भी उनके पास था और वो सब वहीं रहते थे।
गाड़ी में खामोशी पसरी हुई थी।
रिहान ने चुप्पी तोड़ते हुए कहा, मैं शायद दुनिया का पहला लड़का हूँ जो अपनी शादी के बाद खुद ड्राइव करके अपनी दुल्हन को घर ले जा रहा हूँ। श्रेयांशी खिड़की की तरफ देखकर हल्के से मुस्कुराई और शायद ऐसा भी जिसे बस एक घंटे पहले ही पता चला कि आज उसकी शादी है, और खुद ही हंसने लगा। आपको कभी हमारी याद नहीं आई रिहान? उसने उत्सुकता के साथ कहा। याद उसे किया जाता है जिसे हम भूल जाते हैं, और मैं आपको कभी भूला ही नहीं। उसकी बात सुनकर श्रेयांशी के चेहरे पर सुकून भरी मुस्कुराहट आ जाती है। आप आज यहाँ क्यों आए थे, क्या काम था? दी के यहाँ मेरी कुछ बुक्स रखी हुई थी, उन्हें लेने आया था, गाड़ी में ही रखी है। नेक्स्ट वीक मेरा इंटरव्यू है। किस चीज़ का इंटरव्यू? मेरा प्री और मेंस क्लियर हो गया है। श्रेयांशी हैरानी से उसकी ओर देखते हुए, व्हाट, आपने यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया था और पास भी कर लिया, पर आप तो मना कर रहे थे ना। आपने पहली बार मुझसे कुछ मांगा था, पूरा तो करना ही था ना। उसकी बात सुनकर श्रेयांशी भावुक हो गई। फिर वो अपने घर दिल्ली पहुंच गए। वहां रिहान के माँ पापा ने उनका स्वागत किया और अगले दिन अखबार में ये खबर छप गई थी कि आरएएस अधिकारी अमन चौहान की शादी दहेज की वजह से टूट गई।
एक सप्ताह बाद रिहान का इंटरव्यू हुआ और कुछ दिनों बाद ही उसका रिजल्ट आ गया। उसने अपने पहले ही अटेम्प्ट में यूपीएससी क्लियर कर ली थी। सब उसके लिए बहुत खुश थे कि वो एक आईएएस ऑफिसर बन गया। एक दिन, वैसे यांसी आपकी किस्मत में था तो सरकारी दूल्हा ही, तब तो देखिए मेरी जॉब लग गई। जी नहीं, हमारी शादी के समय आप सरकारी अधिकारी नहीं थे, आप एक आम आदमी थे। मतलब हम सरकारी पति हैं। जी नहीं, आप बस हमारे प्राइवेट पति हैं। रेहान और श्रेयांशी दोनों मुस्कुराने लगते हैं। रेहान ने ट्रेनिंग के बाद अपना काम संभाल लिया तो वहीं श्रेयांशी अब बहुत बड़ी वकील बन चुकी थी। दोनों अब बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी व्यतीत कर रहे थे। यह कहानी आपको कैसी लगी, आप हमें अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।